Welcome to Ishani videos. Kundali Bhagya के आने वाले एपिसोड में अब यहाँ पर पूरी तरह से एक सबसे बड़ा खुलासा होते हुए दिखाई देगा। अर्जुन यहाँ पर काव्या को बोलेगा अपनी बेटी, जिसके बारे में सुन लेगा यहाँ पर कोई और नहीं बल्कि यहाँ पर ऋषभ, और उसके साथ साथ शर्लिन घर के बाहर कर रही होगी काफी बड़ा हंगामा, जिसके बाहर में यहाँ पर काफी ज्यादा आवाजें आ रही होंगी और उसके साथ साथ ऋषभ को लेकर शर्लिन अपनी चिंता जताएगी, जो कि कहानी पूरी तरह से यहाँ पर बदलते हुए नजर आएगी। टेररिस्ट के साथ में मिलकर एक नया प्लान बनाकर सामने आएगा कोई और नहीं बल्कि पृथ्वी, और पृथ्वी अब पूरी तरह से यहां पर साथ देते हुए टेररिस्ट का नजर आएगा। आने वाले एपिसोड में काफी बड़े यहां पर प्राइज की डिमांड की जाएगी ताकि यहां पर काव्या और बाकी सभी लोगों को छोड़ा जा सके। अर्जुन की तरफ यहां पर कई सारे सवाल दागे जाएंगे पृथ्वी की तरफ से, जिसके बाद में होगा काफी तगड़ा खुलासा। तो चलिए सारी बातें बताते हैं कि आने वाले एपिसोड में क्या खास देखने को मिलेगा, लेकिन उसको बताने से पहले आप सब एक लाइक जरूर कर दीजिएगा ताकि हमें अप्रिसिएशन मिले और हम आपको ऐसे ही रियल और इंटरेस्टिंग अपडेट प्रोवाइड कराते रहें। आने वाले एपिसोड में पृथ्वी किसी ना किसी तरह से अब टेररिस्ट को बहलाने फुसलाने में कामयाब हो चुका है, जिसके बाद में वो साथ दे रहा है अब टेररिस्ट का, जहां पर उसने एक नया प्लान बनाया है काफी ज्यादा पैसों का। 40 लाख रुपए मांगे गए हैं यहां पर अब ऋषभ से कि आखिर में अपनी बेटी को बचाना चाहते हो तो तुम्हें 40 लाख रुपए देने पड़ेंगे। दूसरी तरफ यहां पर Preeta और उसके साथ साथ अर्जुन भी फंसने वाले हैं जाल में, जहां पर Preeta के ऊपर यहां पर बंदूक तान दी जाएगी और उसके साथ साथ यहां पर Preeta को मारने की धमकी दी जाएगी। ऋषभ से बात की जाएगी और पृथ्वी यहां पर मैनिपुलेट करेगा ऋषभ को कि आखिर में किसी ना किसी तरह से 40 लाख रुपए दे दिए जाएं। दूसरी तरफ अब यहां पर कहानी पूरी तरह से बदलने वाली है, क्योंकि बाहर शर्लिन खड़े होकर अब यहां पर ऋषभ की जान खतरे में है और ऋषभ के बारे में काफी ज्यादा चिंता करते हुए नजर आने वाली है। इस बात को सुनकर यहां पर करीना बुआ की तरफ से काफी ज्यादा बातें बोली जाएंगी और उसके साथ साथ यहां पर शर्लिन को बोला जाएगा कि आखिर में तुम तो यहां पर ऋषभ की चिंता कर रही हो, लेकिन पृथ्वी का क्या, पृथ्वी के बारे में तुम क्या कहना चाहोगी, पृथ्वी के बारे में तुम क्या सोचती हो। जिसके बाद में अब यहां पर शर्लिन फंसने वाली है उसी के बिछाए हुए जाल में। दूसरी तरफ अब यहां पर सबसे ज्यादा प्रोवोक किया जाने वाला है पृथ्वी की तरफ से, कोई किसी और को नहीं बल्कि अर्जुन को। अर्जुन को बार बार बोला जाएगा कि आखिर में तुम यहाँ क्यों घुस आए, तुम्हें यहाँ पर इतनी ज्यादा मुसीबत मोल लेने की क्या जरूरत थी, तुम आखिर में अंदर क्यों आए, तुम्हारी लगती क्या है ये। जिसके बाद में यहाँ पर अर्जुन गुस्से में आकर बोल देता है कि आखिर में काव्या कोई और नहीं बल्कि मेरी बेटी है। जहां पर काव्या की यहां पर बेटी बात सुनते ही पूरी तरह से यहां पर Preeta काफ़ी ज़्यादा चौंक जाती है। दूसरी तरफ ऋषभ यहाँ पर कॉल पर होता है, वो बात सुनते ही उसको भी यहाँ पर झटका लग जाता है, जिसके बाद में अब यहाँ पर अर्जुन अपनी बात पर टिका रहता है। जाने अनजाने में उसने एक सच ऐसा बोल दिया जो उसके सामने बहुत जल्द ही आने वाला है, लेकिन ये सच सिर्फ यहाँ पर ज़बरदस्ती का था। तो आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं आने वाला एपिसोड देखने के लिए, कमेंट करके ज़रूर बताना। चैनल पर नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना और भी रियल और इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए। Thank you.